माँ दुर्गा की नवशक्ति का दूसरा स्वरूप ब्रह्म चारिनी का है। यहां ब्रह्म का अर्थ तपस्या से है। माँ दुर्गा का यह स्वरूप भक्तों और सिद्धों को अनंत फल देने वाला है। इनकी उपासना से तप, त्याग, वैराग्य, सदाचार और संयम की व्रिधि होती है। नवरात्र की नौ देवियां और उनके बीज मंत्र जानिए। ब्रह्म चारिनी का अर्थ तपकी चारिनी यानि तपका आचरण करने वाली। देवी का यह रूप पूर्ण ज्योतिर्मय और अत्यंत भव्य है। इस देवी के दाएं हाथ में जब की माला है और बाएं हाथ में यह कमंडल धारन किये है। पूर्वजन्म में इस देवी ने हिमालय के घर पुत्री रूप में जन्म लिया था और नारदजी के उपदेश से भगवान शंकर को पती रूप में प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या की थी। इस कठिन तपस्या के का इन्हें तपस्यारणी अर्थात ब्रह्मचारणी नाम से अभिहित किया गया। एक हजार वर्ष तक इन्होंने केवल फल फूल खाकर बिताए और सौ वर्षों तक केवल जमीन पर रहकर शाक पर निर्वाह किया। कुछ दिनों तक कठे नुपवास रखे और खुले आकाश के नीचे वर्षा और धूप के घोर कश्ट सहे। तीन हजार वर्षों तक तूटे हुए बिल्व पत्र खाए और भगवान शंकर की आराधना करती रही। इसके बाद तो उन्होंने सूखे बिल्व पत्र खाना भी छोड़च दिये। कई हजार वर्षों तक निर्जल और निराहार रहकर तपस्या करती रही। पत्तों को खाना छोड़ देने के कारण ही इनका नाम अपर्णा नाम पढ़च गया। कठिन तपस्या के कारण देवी का शरीर एकदम क्षीन हो गया। देवता, आशी, सिद्धगण, मुनी सभी ने ब्रह्मचारणी की तपस्या को अ भगवान चंद्रमौली शिवजी तुम्हें पती रूप में प्राप्थ होंगे। अब तपस्या छोड़ दाकर घर लोट जाओ। जल्द ही तुम्हारे पिता तुम्हें बुलाने आ रहे हैं। नौरात्री से पून होता है नवरात्री पर्व, पढ़े विशेश जानकारी इस देवी की कथा का सार यह है कि जीवन के कठिन संघर्षों में भी मन विचलित नहीं होना चाहिए।